Hello dear students, class 9 science के chapter 3 atoms and molecules के लेक्चर नंबर 3 में मैं आपका स्वागत करता हूं। मेरा नाम है सरफराज। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे dalton's atomic theory के बारे में। ठीक है, डाल्टन एटॉमिक थ्योरी क्या है, उसके पोस्टुलेट्स क्या हैं, इस बारे में आज अपन डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, डाल्टन के एटॉमिक थ्योरी में जाने से पहले हम डाल्टन साहब के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, इन्होंने atoms के बारे में कुछ बताया था कि एटम क्या होता है। ठीक है, तो पहले इनके बारे में जान लेते हैं। टेक्स्ट बुक में भी आपके पास ये गिवन है, देखिए क्या दिया हुआ है यहाँ। Dalton was born in a poor weavers family in nine, in 1766 in England. जो डाल्टन है ये एक बहुत ही गरीब परिवार से बिलोंग करते थे। उनका जो परिवार था वो बुनकर था, यानी कि बुनकर का काम किया करते थे, सिलाई बुनाई का जो काम करते हैं, बुनाई का काम करते हैं एक्चुअली। वो नाइन-, 1766 में इंग्लैंड में पैदा हुए थे। He began his career as a teacher at the age of 12. 12 साल की एज में उन्होंने टीचर के रूप में अपना कैरियर का शुरुआत कर लिया था। देखिए, आज के डेट में हमारे पास जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत हाई हो चुका है। ठीक है, तो आज आप अगर पोस्ट ग्रेजुएशन करते हो, फिर पीएचडी करते हो, उसके बाद फिर आप कॉलेज में पढ़ाने जाते हो। लेकिन अगर हम बात करें सिक्सटीन सेंचुरी, सेवनटीन सेंचुरी, एटीन सेंचुरी की, तो उस टाइम जो थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा हुआ तो होता था, उस समय डिग्री नहीं हुआ करती थी, थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा हुआ करता था, जिनके पास जानकारी ज़्यादा होती थी, बुक्स ज़्यादा पढ़ते थे, वो लोग टीचर के रूप में सामने आते थे। उस समय कोई एग्जाम नहीं देना होता था कि आपको टीचर बनना है। ठीक है, अगर आप पढ़े लिखे हो, आपके पास जानकारी है, आप अच्छा नॉलेज रखते हो, तो आप टीचर बन सकते थे। तो उस समय ऐसा था कि 12 साल की एज में डाल्टन साहब को उन्होंने टीचर बना दिया था, तो वो एक टीचर थे। और 7 साल पढ़ाने के बाद में वो स्कूल के प्रिंसिपल बन गए। देखिए यहाँ पर आगे पे लिखा हुआ है, seven years after seven year, uh, seven years later he became a school principal. उसके बाद में in 1793 Dalton left for Manchester to teach mathematics, physics and chemistry in a college. फिर क्या हुआ कि 1793 में जो डाल्टन साहब हैं उन्होंने मैस-, मैनचेस्टर की तरफ मूव कर लिया। अभी मैनचेस्टर कहाँ है? ये भी यूके में ही है। ठीक है, इंग्लैंड भी यूके में है, मैनचेस्टर भी यूके में है। तो ये मैनचेस्टर की तरफ चले गए और वहाँ पर किसी कॉलेज में ये पढ़ाते थे। क्या पढ़ाते थे? मैथमेटिक्स, फिजिक्स और chemistry. He spend his life, he spend his life there teaching and researching. उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी वहाँ पर गुजार दी पढ़ाते हुए और टीचिंग करते हुए। In 1808 he presented his, uh, his atomic theory which was a turning point in the study of matter. फिर 1808 में उन्होंने अपना जो एटॉमिक थ्योरी है इसको सबके सामने प्रेजेंट किया, जो कि मैटर के स्टडी में एक बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट था। ठीक है, अब इस मैटर के बारे में, अ, इस एटम के बारे में, इस एटॉमिक थ्योरी के बारे में उन्होंने क्या-क्या बताया ये अपन नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं।
तो देखिए dalton's atomic theory में उन्होंने क्या-क्या बताया था। According to dalton's atomic theory, all matter, whether an element, a compound और a mixture, is composed of small particles called atom. ठीक है, तो डाल्टन साहब ने क्या बताया कि चाहे कोई एलिमेंट हो या कोई कंपाउंड हो या कोई मिक्सचर हो, ये सारे के सारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बने हुए होते हैं और इन्हीं पार्टिकल्स को हम एटम बोलते हैं। तो ये है आपका dalton's atomic theory. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसके कुछ पोस्टुलेट्स भी हैं, उसको भी अपन देखते हैं। देखिए पोस्टुलेट्स क्या होता है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि पोस्टुलेट्स होता क्या है। पोस्टुलेट्स एक ऐसा स्टेटमेंट होता है जिसको सही माना जाता है, हर तरीके से वो सही होगा, उसको किसी प्रूफ की ज़रूरत नहीं है। इसको ज़्यादातर हम मैथमेटिक्स में, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ऐसा स्टेटमेंट जिसको प्रूफ की ज़रूरत नहीं है वो माना गया है कि वो सच है और वो सच होगा ही। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए पहला पॉइंट यहाँ पर क्या है, पोस्टुलेट्स क्या है। आपको डाल्टन एटॉमिक थ्योरी का पोस्टुलेट्स अगर पूछे तो ये जो पोस्टुलेट्स हमने, अ, हम अभी डिस्कस करने वाले हैं, इन पोस्टुलेट्स को आपको एग्जाम में लिखना है। पहला पोस्टुलेट बोलता है all matter is made of very tiny particles called atom. जितने भी तरह के मैटर होते हैं वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलके बने होते हैं और उन पार्टिकल्स को हम एटम बोलते हैं। सेकेंड पॉइंट में है atoms are indivisible particles, और ये जो एटम होता है ये इनडिविजिबल होता है, यानी कि आप इसको फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते। अगर आप डिवाइड करेंगे तो वो एटम नहीं रह जाएगा। Which can not be created और destroyed in a chemical reaction, जो कि किसी केमिकल रिएक्शन के, अ, टाइम पे ना तो आप उसको बना सकते हैं ना ही उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। यानी कि जो एटम है वो एक इंडिविजिबल पार्टिकल है, उसको नया भी नहीं बना सक-, बनाया जा सकता और, प-, डिस्ट्रॉय भी नहीं किया जा सकता, जो पहले का है वो एज इट इज रहेगा। थर्ड पॉइंट में बोला है atom of a given element are identical in mass and chemical property. अब इसको ध्यान से समझिए। देखिए मान लीजिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ ओ थ्री। अब आपको पता है ओ थ्री क्या होता है? ओ थ्री होता है ओजोन, ओ टू होता है ऑक्सीजन और ओ थ्री होता है ओजोन। तो ये जो ओजोन है ओ थ्री, ये ऑक्सीजन के तीन एटम से मिलके बनता है, O plus O plus O. ठीक है, तो ऑक्सीजन के तीन एटम से मिलके बना है। तो यहाँ पर ये जो एलिमेंट तैयार हुआ है ना, इसमें जितने भी एटम मिले हुए हैं, ये तीनों एटम, इन तीनों का जो मास होगा और केमिकल प्रॉपर्टी होगा वो आइडेंटिकल होगा। अभी आइडेंटिकल का मतलब क्या होता है? आइडेंटिकल का मतलब होता है सिमिलर, यानी कि सेम। तो इनका केमिकल प्रॉपर्टी और, आ, इनका जो मास होगा वो सेम होगा। ठीक है, एलिमेंट के बारे में मैंने आपको बताया, पिछले पूरा चैप्टर हमने डिस्कस किया एलिमेंट के बारे में। <coughs> सॉरी, और <coughs> सॉरी, इस, अ, चैप्टर के स्टार्टिंग में भी मैंने एक वीडियो बनाया था बेसिक टर्म्स के बारे में, वहाँ पर एलिमेंट को एकदम सिंपल वर्ड्स में मैंने आपको समझाया है। ठीक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं दिया, देखा है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसी चैप्टर का लिंक मिलेगा, आप जाइए उसके प्लेलिस्ट में जो सबसे पहला वीडियो होगा वो आप ज़रूर देखिएगा, इसका लेक्चर नंबर वन इस चैप्टर का। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और पोस्टुलेट्स हैं उसके बारे में भी देख लेते हैं।
देखिए चौथे पॉइंट में यहाँ पर बोला है atoms of different element have different masses and chemical properties. अलग-अलग, अ, जो एटम होंगे उनका अलग-अलग केमिकल प्रॉपर्टी होगा और अलग-अलग मास भी होगा। मान लीजिए मैं हाइड्रोजन को ले लेता हूँ यहाँ पर और एक ऑक्सीजन को ले लेता हूँ O2, ठीक है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन का मास भी अलग होगा और हाइड्रोजन का जो मास है वो अलग होगा और दोनों का जो केमिकल प्रॉपर्टी है वो भी बिल्कुल एक दूसरे से अलग होगा। ये पॉइंट यही बोल रहा है, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट क्या बोला है, atoms combine in the ratio of small whole numbers to form compound. जो एटम्स होते हैं वो आपस में होल नंबर के रेशियो में एक दूसरे से कंबाइन होते हैं ताकि एक कंपाउंड फॉर्म कर सके, ठीक है। जैसे कि H2O। अभी H2O form कैसे होगा, जब हाइड्रोजन के दो एटम और ऑक्सीजन का एक एटम मिलेंगे। अभी होल नंबर का क्या रोल है, देखो हाइड्रोजन के दो एटम बोल रहा हूं तो टू क्या है, एक होल नंबर है, और ऑक्सीजन का एक एटम बोल रहा हूं तो वन क्या है, वो भी एक होल नंबर है। तो जब ऐसे ही होल नंबर्स के रेशियो में एटम्स मिलते हैं तो वहां पर एक कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है, जैसे कि H2O, ठीक है। तो H2 के, अ, हाइड्रोजन के दो एटम, ऑक्सीजन का एक एटम, दोनों ही होल नंबर के रेशियो में मिल रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसमें सिक्स्थ पॉइंट दिया हुआ है, the relative number and kinds of atoms are constant in a given compound. अब पर्टिकुलर कोई एक कंपाउंड है, मान लीजिए कि एक वाटर है, तो वाटर का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, H2O। अब H2O में यहाँ जो, अ, रे-, उनका जो नंबर होगा एटॉमिक, अ, जिस नंबर में वो मिल रहे हैं, जिस रेशियो में मिल रहे हैं, वो कांस्टेंट रहेगा, यानी कि फिक्स्ड रहेगा। अब फिक्स कैसे होगा, अगर आपको वाटर फॉर्म करना है तो H2O चाहिए, यानी कि हाइड्रोजन के दो एटम और ऑक्सीजन का एक एटम, ठीक है। अगर आप हाइड्रोजन के तीन एटम मिला दो और ऑक्सीजन के दो एटम मिला लो तो क्या फो-, अ, वहां पर वाटर का फॉर्मेशन होगा? नहीं होगा। या फिर आप उल्टा कर लो, अगर हाइड्रोजन का एक एटम है और ऑक्सीजन का दो एटम है तो भी वाटर का फॉर्मेशन नहीं होगा। तो पर्टिकुलर एक कंपाउंड फॉर्म करने के लिए एक फिक्स्ड रेशियो है, एक फिक्स्ड नंबर होगा, ठीक है। उस नंबर के रेशियो में जब वो मिलेंगे, एटम्स आपस में मिलेंगे, तब पर्टिकुलर एक कंपाउंड फॉर्म होता है। दूसरा एग्जाम्पल आप कार्बन डाइऑक्साइड का ले लीजिए। अगर एक कार्बन है और दो ऑक्सीजन के एटम है, ये अपन, ये आपस में मिलेंगे तो CO2 का फॉर्मेशन होगा, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। लेकिन अगर यहाँ पर दो कार्बन को मिला लो और एक ऑक्सीजन को मिला लो तो क्या कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्मेशन होगा? नहीं होगा, ठीक है। तो यही चीज ये बोल रहा है, the relative number of kind of atom are constant in a given compound. वहां पर जो, आ, उनका, आ, कंपाउंड फॉर्म करते समय जो उनका एटम का काइंड होता है वो कांस्टेंट होता है, फिक्स्ड होता है कि हाइड्रोजन आपको दो ही मिलाना है, ऑक्सीजन एक मिलाना है, तभी वाटर का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो ये छह पोस्टुलेट्स हैं डाल्टन एटॉमिक थ्योरी के।
और इस वीडियो में इतना ही रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में अपन आगे का पोर्शन देखेंगे। इसका पूरा नोट्स आपको मेरे व्हाट्सएप चैनल और Telegram channel पे मिल जाएगा। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप जाके उसको फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और अभी, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इतने ईजी लैंग्वेज में, इतने ईजी वर्ड्स में मैं आपको समझाता हूँ कि शायद यूट्यूब में कोई ना समझाता हो। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो का जो लिंक होगा आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।